round 1 का रिजल्ट आ चुका है Sainik School E counselling के लिए और एक बहुत इंपॉर्टेंट जारी की गई है गाइडलाइन, जिस गाइडलाइन के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मैं बताऊंगा कि अगर आपका सिलेक्शन हो गया है तो आपको एक्सेप्ट करना है या एग्जिट करना है या रिकंसिडर करना है, और इन तीनों शब्दों का मतलब क्या है, ये सारे डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा। और एक मैं स्क्रीनशॉट के साथ आपको डिटेल्स बताऊंगा कि आपको किस तरीके से अपना रिजल्ट चेक करना है और अगर round 1 का रिजल्ट क्या आया है उसके हिसाब से आपको क्या डिसीजंस लेने हैं, ये सारे डिटेल्स की बातें हम, हम आज इस वीडियो पे करेंगे। नमस्ते, मेरा नाम है श्रेष्ठ गुप्ता। मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक ऐसा एक्सक्लूसिव वीडियो जिसमें आपको E counselling से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट डेटा मिलने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आगे चल के और भी वीडियोस आने वाली हैं। फॉर एग्जांपल, मैं वीडियो डालने वाला हूं जिसमें मैं आपको बहुत सारे सैनिक स्कूल्स के ऑफिशियल कट ऑफ्स के बारे में बताऊंगा और कट ऑफ आप खुद कैसे चेक कर सकते हैं उसकी डिटेलिंग आपको बताऊंगा मैं। साथ ही साथ में हम लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स देखेंगे, जिस डॉक्यूमेंट को आपको लेके जाना है वेरिफिकेशन के लिए जब आपको ADMISSION मिलेगा तब, वो सारा का सारा डिटेल मैं आपको आगे की वीडियोस में बताता रहूंगा। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे साथ जुड़े रहिए। बिना किसी टाइम वेस्ट के हम फटाफट से देखते हैं कि क्या-क्या इंफॉर्मेशन इंस्ट्रक्शन आया है Sainik School के साइट से और हमें क्या-क्या करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको खोलना है गूगल क्रोम। गूगल क्रोम के अलावा आप जो भी ब्राउजर यूज करते हैं, सफारी यूज करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एज यूज करते हैं, वो आप खोलिए, गूगल सर्च पे जाइए और वहां पर टाइप कीजिए Sainik School E counselling और Sainik School E counselling में क्लिक कर दीजिए। उसके बाद जो पहला लिंक आएगा उस लिंक को क्लिक करिए और यहाँ पर आप पहुंच गए इस वेबसाइट पे। इस वेबसाइट को, ये जो वेबसाइट है ये ऑफिशियल वेबसाइट है Sainik School सोसाइटी के साइट से, तो इसके थ्रू ही आपका ADMISSION होने वाला है। इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर ये जो तीन बिंदी तीन लाइंस दिख रही हैं, तीन लाइंस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको पांच ऑप्शंस दिखेंगे, home, counselling process, school information, notices और हेल्प डेस्क। आपको नोटिसेस में क्लिक करना है और नोटिसेस में जो सबसे पहला पॉइंट दिया है लेटेस्ट इंस्ट्रक्शंस, इस पे क्लिक करना है। लेटेस्ट इंस्ट्रक्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे पीडीएफ्स के लिंक दिए हुए हैं जिनमें अलग-अलग डिटेल्स डॉक्यूमेंट दिए हुए हैं। तो सारे पीडीएफ पे मैं अलग-अलग वीडियो बनाऊंगा। अभी मैं वीडियो बनाने वाला हूं इस फर्स्ट पीडीएफ के बारे में जिसपे लिखा हुआ है result for round 1 e counselling has been declared, click here for guideline document. तो मैं आपको गाइडलाइन डॉक्यूमेंट के लिए यहाँ पर क्लिक करूंगा। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा एक पीडीएफ डाउनलोड होगा, वो पीडीएफ कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ instruction to the candidates allotted provisional seat in round 1 of AISSAC in the Sainik schools including new Sainik school with screenshot. यानी कि इस पीडीएफ के अंदर में सारा डिटेल बताया हुआ है कि किस तरीके से स्टूडेंट round 1 रिजल्ट के बाद क्या-क्या स्टेप चूज करेगा तो उसके लिए बेटर होगा। ये सारे डिटेल्स मैं आपको शॉर्ट में बताने वाला हूं। अगर पूरा पीडीएफ आपको पढ़ना है तो वेबसाइट पे जाके पूरा पीडीएफ भी आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। यहां पर देखिए सबसे पहला चीज कि इसमें तीन शब्द बोले हैं, एक्सेप्ट, रिकंसिडर और एग्जिट। ये कब आएगा? जब आप साइन इन करेंगे अपने इस वेबसाइट के अंदर में जब आप साइन इन करेंगे, अपना रिजल्ट देखेंगे तो रिजल्ट जब आपका दिखा दिखेगा उसके नीचे ऑप्शंस आएंगे। अगर आपको Sainik School में सीट नहीं मिला है तो कोई भी एक्स्ट्रा ऑप्शन नहीं आएगा, लेकिन अगर आपको मिल गया है कोई भी सीट किसी भी Sainik School में, मान लेते हैं Sainik School अंबिकापुर में आपको सीट मिल गया राउंड वन के रिजल्ट में, तो नीचे आपके तीन ऑप्शंस दिखेंगे, एक्सेप्ट, रिकंसिडर और एग्जिट। यहाँ पर देखिए तीनों लिखा है, एक्सेप्ट, रिकंसिडर एंड एग्जिट। अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया तो इसका मतलब ये है कि जो Sainik School आपको अलॉट हुआ है उसमें आप ADMISSION लेना चाहते हैं और अब आपको जाना पड़ेगा वहां पर वेरिफिकेशन के लिए। दूसरा है रिकंसिडर। रिकंसिडर का मतलब ये है कि आपको Sainik School तो मिला है बट आप खुश नहीं उस Sainik School से। फॉर एग्जाम्पल आपने टारगेट किया था Sainik School अंबिकापुर, पर आपको मिल गया Sainik School घोड़ाखाल, तो आपने बोला कि Sainik School घोड़ाखाल से मैं सेटिस्फाई नहीं हूं, तो आप रिकंसिडर पे क्लिक कर दोगे ताकि हो सकता है सेकेंड राउंड में आपको Sainik School अंबिकापुर मिल जाए, और ये भी हो सकता है कि कुछ ना मिले, ठीक है, तो वो चीज ध्यान रखने वाली बात है। और लास्ट ऑप्शन है एग्जिट। एग्जिट आप कब करोगे? एग्जिट जब आपने कर दिया तो सीधी बात हो गई कि भैया अब आपको Sainik स्कूल्स में ADMISSION नहीं मिलेगा। तो ये ऑप्शन तभी क्लिक करें जब आपको लग रहा है कि यार Sainik School में अब मन नहीं है सिलेक्शन का, या जो Sainik School मिला है उससे आप सेटिस्फाई नहीं हो तब। तो ये तीनों ऑप्शंस के बारे में आप डिटेल में समझ चुके हो। उसी तरीके से जो कैंडिडेट्स हैं, अगर उनका राउंड वन में रिजल्ट आया है, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है, उनकी ड्यूटी बनती है कि उनको जो डेट और टाइम दिया जाएगा वो रिजल्ट वाले ऑप्शन, रिजल्ट में जब आप एक्सेप्ट करोगे ना, एक्सेप्ट करने के बाद एक डॉक्यूमेंट, एक लाइन दिखेगी जहां पर टाइम और डेट लिखा रहेगा आपके उसके लिए कि भैया कब मेडिकल में जाना है, कहाँ पर जाना है। मैं भी दिखा दूंगा स्क्रीनशॉट के अंदर में कि कहाँ पर आपको वो सारा लोकेशन के बारे में पता चलेगा। फिलहाल बस इतना समझिए कि जब आपने एक्सेप्ट कर लिया कि भैया जो Sainik School मेरे को मिली है मैं उसमें खुश हूँ, तो आपको मिल जाएगा एक टाइमिंग, जिस टाइमिंग पे आपको, जिस डेट पे आपको जाना है Sainik School जिसमें आपका सिलेक्शन हुआ है वहां पर, और वहां पर मेडिकल आपको शो करना है अपना। मेडिकल आपके चेकअप के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है, और ये सारा काम कंप्लीट करने के बाद आपका ADMISSION का डेट आपको बता दिया जाएगा और फिर आपको ADMISSION कराना है, आपकी फीस जमा होगी, उसके बाद ही ADMISSION होगा। तो फीस के लिए भी आप पहले से ही पैसे इकट्ठा कर लीजिए, क्योंकि I think कि अगर आप जनरल हैं और आपका इनकम वन लाख से ऊपर का है तो आपकी फीस लगभग one lakh twenty two thirty thousand लग सकती है। तो आप अभी से ही पैसे इकट्ठा करना शुरू कर दीजिए अगर आपको राउंड वन के रिजल्ट में Sainik School मिला है तो। आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर स्टेप्स दिए हुए हैं कि किस तरीके से आपको करना है, जो मैंने आपको शॉर्ट में बता ही दिया है। पहला स्टेप है भैया reporting at the medical centre. जैसे ही आपने एक्सेप्ट किया राउंड वन का रिजल्ट, एक्सेप्ट करते ही वो आपको डेट्स और टाइम और एरिया बता देगा जहां पर आपको मेडिकल के लिए जाना है। वहां पर पहुंच के आपको अपना मेडिकल एग्जामिनेशन कराना है। उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन कंप्लीट होने के बाद आपको अपने फिजिकल वेरिफिकेशन कराने हैं। फिजिकल वेरिफिकेशन का मतलब ये होता है कि आपको कोई भी डॉक्यूमेंट ऑनलाइन नहीं भेजना है, आपको पूरा का पूरा रियल डॉक्यूमेंट जो आपके पास दस्तावेज होंगे उसको लेके जाना है डॉक्यूमेंट्स को, और Sainik School में वेरीफाई कराना है कि भैया ये डॉक्यूमेंट्स असली है, नकली नहीं है। और नकली अगर होते हैं तो उस पर आप पे आपको जेल भी हो सकती है, इसलिए आप कभी भी धोखाधड़ी ना करें, आपके रियल डॉक्यूमेंट्स लेके जाएँ। और फिर फाइनल जो है प्रोसेस वो है पेमेंट ऑफ फी, और फीस पे करने के बाद ही स्टूडेंट को ADMISSION मिलेगा। तो जैसे ही आपने फीस पे किया, ADMISSION कंफर्म हो गया, आपका सबसे पहला ड्यूटी बनेगा कि आप जाएँ सैनिक अपने पुराने स्कूल में और वहां से टीसी के लिए यानी कि ट्रांसफर सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर दें, ताकि ADMISSION Sainik School ADMISSION में आपका डिले ना हो। इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए मैं स्क्रीनशॉट के साथ आपको दिखा देता हूँ कि भाई साहब आपको किस तरीके से यहाँ पर दिखेगा जब आप अपना रिजल्ट चेक करोगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आप साइन इन वाले ऑप्शन पे जाओगे। देखो यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा और जूम इन कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये ऊपर में अब वेबसाइट के ऊपर में ना राइट साइड में साइन इन करके लिखा रहता है, उसको क्लिक करने पे कुछ ऐसा ऑप्शन खुलेगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, यूजर नेम और पासवर्ड अपना डालना है। यूजर नेम है आपका एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे बनाया होगा। साइन इन करेंगे, साइन इन करने के बाद आप देखिए ये वाला इंटरफेस खुलेगा जहां पर आपके डिटेल्स दिए होंगे और यहाँ पर कैंडिडेट रिजल्ट लेफ्ट साइड में लिखा होगा। कैंडिडेट रिजल्ट में क्लिक करिएगा, क्लिक करने के बाद ये पेज पूरा फुल ओपन होगा जहां पर देखिए लास्ट में लिखा होगा अलॉटमेंट डिटेल्स। ये अलॉटमेंट डिटेल्स क्या है मैं बता देता हूं आपको। यहाँ पर ये डेटा दिया हुआ है कि भैया कौन सा Sainik School अलॉट हुआ है, अगर नहीं हुआ है तो लिखा रहेगा कि नॉट अलॉटेड, सीधा बात, और अगर हो गया है तो लिखा रहेगा कि कहाँ पर अलॉट हुआ है, कौन से राउंड में हुआ है और किस कैटेगरी से हुआ है, साथ ही साथ में मेडिकल सेंटर और उसकी रिपोर्टिंग टाइम का भी दिया होगा। जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल में दिया है राजकोट 2023 तीन सत्रह मार्च शाम के चार बजे। तो देखिए यहाँ पर एक टाइमिंग एक एग्जाम्पल के लिए दिया हुआ है। वैसे आपके में भी यहाँ पर टाइम एरिया सब कुछ दिया रहा होगा जिसपे आपको जाके रिपोर्टिंग करनी है अपने मेडिकल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए नीचे भी यहाँ पर कुछ दिख रहा है, accept and continue, reconsider, exit, तीन ऑप्शन दिख रहे हैं ना, तीनों की डिटेल्स मैंने आपको समझा दी हैं। अब क्या करना है आपको, इन तीनों ऑप्शंस में से किसी एक को चूज करना है। या तो आप एक्सेप्ट कर लो कि भाई मेरे को जो Sainik School मिला है मैं खुश हूँ, या तो रिकंसिडर करो कि मैं राउंड टू में अप्लाई करना चाहता हूँ, मेरे को दूसरा Sainik School चाहिए, या फिर एग्जिट कर लो कि भैया Sainik School चाहिए ही नहीं। तो ये मान लो कि हमने एक्सेप्ट कर लिया, एक्सेप्ट क्लिक करने के बाद क्या होगा, यहाँ पर ये प्रिंट करके एक ऑप्शन नीचे बन जाएगा ऑटोमेटिकली। यहाँ पर आपको प्रिंट कर लेना है वो पेज, वो पेज जो आप प्रिंट करोगे उसको अपन बोलते हैं प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर। तो जो प्रिंटिंग आप निकालोगे अभी, जो मैंने अभी बताया इस स्टेप में, उसको क्या बोलोगे, प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर। इसका मतलब ये है कि ये जो लेटर है ये शो कर रहा है कि आपको ADMISSION यानी कि सिलेक्शन मिल गया है Sainik School के अंदर में। तो वो प्रिंट आउट आपको हमेशा अपने पास रखना है क्योंकि ADMISSION के टाइम पे आपको ये वाला अलॉटमेंट लेटर शो करना पड़ेगा। इन केस अभी आप प्रिंट नहीं करना चाहते हो तो बाद में फिर से साइन इन करके आप प्रिंट कर सकते हो, बट मैं कहूंगा कि पहले से प्रिंट करके दो तीन पेजेस बना के रख लो फोटोकॉपी करा के, ठीक है। तो यहाँ पर से आप लोगों का सारा का सारा काम कंप्लीट हो जाएगा। बस लास्ट में ध्यान ये रखना है कि आपको डेट और टाइम जो दिया है उस टाइम पे आपको मेडिकल सेंटर पर प्रेजेंट रहना है, अदरवाइज आपको एब्सेंट डाल दिया जाएगा और आपको सिलेक्शन, आपको ADMISSION नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से मेरे को लगता है आपको सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। ये सारा का सारा डेटा मैंने आपको समझा दिया है। I hope कहीं पर भी डाउट अगर आ रहा है आपको, प्लीज मेरे को कमेंट सेक्शन पे आइए, मेरे को पूछिए।
ADMISSION नहीं छूटना चाहिए, कोई भी छोटी मोटी गलती नहीं होनी चाहिए। और अगर चैट में, कमेंट में मैं रिप्लाई जल्दी नहीं कर पा रहा हूं तो आप मेरे नंबर पे मेरे को टेक्स्ट कर लीजिए, WhatsApp कर लीजिए। मेरे नंबर के बारे में, मेरा नंबर आपको मेरे WhatsApp ग्रुप से मिल जाएगा। WhatsApp ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, साथ ही साथ में टेलीग्राम का भी, Telegram Group का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर जाइए, ज्वाइन कर लीजिए ताकि सारा डेटा आपको मिले और वहां से आपको मेरा कॉन्टैक्ट भी मिल जाएगा। तो आप मेरे को पर्सनली, आप मेरे से बात कर सकते हैं। मेरे को कॉल अगर मैं रिसीव ना कर पाऊँ तो आप मेरे को प्लीज WhatsApp कर दीजिए, मैं सारे आपके डाउट्स क्लियर कर दूंगा। तो I think आपको सारी चीजें समझ आ चुकी होंगी। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्रेय सर की क्लास। टाटा, बाय बाय, जय हिंद।